नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। निजी कंपनी के CEO की हत्या की धमकी से पुलिस सकते में आ गई है। आरोपी ने कंपनी के purchase manager को मैसेज कर कहा कि उसको 30 Lakh रुपए चाहिए। मैसेज में यह भी लिखा है कि 20 मिनट में रुपयों का बंदोबस्त नहीं हुआ तो कंपनी के CEO की हत्या कर दी जाएगी। पुलिस ने mobile number व location के आधार पर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी कंपनी का पुराना कर्मचारी निकला। घटना राऊ थाना क्षेत्र अंतर्गत श्रमिक कॉलोनी की है। पुलिस ने बुधवार शाम दिल्ली एक्सपोर्ट कंपनी के purchase manager अंकित रामचरण पाटीदार निवासी बंजारी चौक तिल्लौर खुर्द की शिकायत पर केस दर्ज किया। अंकित ने पुलिस को बताया कि कंपनी बेडशीट मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। कंपनी का CEO बुआ का बेटा सचिन सोले है। बुधवार दोपहर 14 फरवरी को कंपनी की तरफ से ब्लड डोनेशन का कार्यक्रम रखा गया था। तभी अंकित के मोबाइल पर अज्ञात नंबर से मैसेज आया। उसमें लिखा कि सचिन सोले दत्वी एक्सपोर्ट कंपनी का मालिक है, उसका घर कोदरिया में है। 20 मिनट में 30 Lakh रुपए चाहिए। 20 मिनट में रुपए नहीं दिए तो सचिन के परिवार को मौत की नींद सुला दूंगा। समझा कि नहीं अंकित पाटीदार? मेरे साथ ही रुपयों का इंतजार कर रहे हैं। मेरा पता राजेंद्र नगर डीएमटी के पास है। बता दें कि अंकित की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी के mobile number की location निकाली और टीम तैयार की। ढूंढते हुए पुलिसकर्मी डीमार्ट पहुंचे तो अंकित ने वहां बैठे पूर्व कर्मचारी महेंद्र उर्फ प्रदीप को पहचान लिया। मूलतः सागर निवासी महेंद्र कुछ समय पूर्व कंपनी में एम्ब्रॉयडरी का काम करता था। उसने अंकित को मैसेज करने के साथ साथ अन्य कर्मचारियों को भी कॉल लगाया है। वहीं अंकित के मुताबिक रुपए मांगने में कोई और भी शामिल है।